थाईलैंड की गुफा में फंसे 12 फुटबॉलर बच्चों समेत उनके कोच को आखिरकार सुरक्षित बचा लिया गया है। लंबी जद्दोजहद के बाद मंगलवार को वह वक्त आया जब स्पेशल रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा कर लिया गया। इस घटना ने पूरी दुनिया की नजर खींची और हर तरफ बच्चों के लिए मन्नतें की गईं। अब इन बच्चों को डॉक्टरों की देखरेख में रखा गया है। उत्तरी थाईलैंड में 23 जून को बाढ़ का पानी भरने से वहां घूमने गए 12 फुटबॉलर बच्चे और उनके कोच फंस गए। रात होने पर जब बच्चे घर नहीं लौटे तो उनके अभिभावकों ने लापता होने की शिकायत दर्ज कराई। गुफा के प्रवेश द्वार पर लड़कों की साइकिलें मिली और रात में तलाशी अभियान शुरू किया गया। 24 जून को स्थानीय प्रशासन, पुलिस और बचाव कर्मियों वाली टीम ने तलाश शुरू की। 25 जून को तलाश अभियान को आगे बढ़ाते हुए लड़कों के आगे बढ़ने वाले रास्ते को खंगाला गया। 26 जून को थाई नौसेना की सील के सदस्य और दूसरे लोग अभियान से जुड़े। गृह मंत्री अनुपोंग ने कहा कि गुफा के रास्ते में पानी भर गया है। 27 जून को भारी बारिश से अभियान प्रभावित हुआ। अमेरिकी सेना, ब्रिटेन के गुफा विशेषज्ञ और गुफा की जानकारी रखने वाले कई अन्य शख्स इस अभियान से जुड़े। 28 जून को पहाड़ के बाहर से छेद कर गुफा से पानी निकालने की कोशिश शुरू हुई। गुफा के अन्य प्रवेश द्वार की तलाश शुरू हुई। 29 जून प्रधानमंत्री प्रयुत चान ओचा गुफा के पास पहुंचे और परिजनों से उम्मीदें नहीं छोड़ने का अनुरोध किया। 30 जून को लापता लड़कों की जगह का पता लगाने के लिए प्रयास फिर से शुरू हुआ। ऑस्ट्रेलिया और चीन सहित दुनिया के और विशेषज्ञ बचाव दल में शामिल हुए। 1 जुलाई को बचाव के कार्य में लगे गोताखोर गुफा के भीतर आगे बढ़ने में सफल रहे। 2 जुलाई को गुफा की जानकारी रखने वाले दो ब्रिटिश विशेषज्ञों ने लापता लड़कों और उनके कोच की जगह का पता लगा लिया। बच्चों के साथ बातचीत का वीडियो रिकॉर्ड किया गया। 3 जुलाई को वीडियो जारी किया गया। बच्चे आपस में बातचीत करते दिखे। 4 जुलाई को नौसेना सील के 7 सदस्य और एक डॉक्टर ने बच्चों तक खाना और दवा पहुंचाने का अभियान चलाया। बच्चों को निकालने के विभिन्न ऑप्शन पर चर्चा हुई। 5 जुलाई को लड़कों को गोताखोरी के तरीके के बारे में बताया गया। गुफा में भरे पानी को निकालने का अभियान और तेजी से चलाया गया। 6 जुलाई को आगे खतरा बढ़ने की आशंका के चलते अधिकारियों ने लड़कों को जल्द से जल्द निकालने का संकेत दिया। गुफा के भीतर ऑक्सीजन स्तर घटने को लेकर चिंता बढ़ी। अभियान के दौरान ऑक्सीजन की कमी से सील के पूर्व सदस्य की मौत हो गई।
सात जुलाई बारिश की आशंका के कारण अधिकारियों ने अगले कुछ दिनों में बच्चों को निकालने का सुझाव दिया। आठ जुलाई अधिकारियों ने कहा कि बचाव अभियान शुरुआत करने का वक्त आ गया है। गोताखोरों ने सकरे रास्ते से चार लड़कों को बाहर निकाल लिया। नौ जुलाई बचाव अभियान के दूसरे दिन चार और लड़कों को बाहर निकाला गया। दस जुलाई बचाव अभियान के तीसरे दिन गोताखोरों ने बाकी चार लड़कों और उनके कोच को बाहर निकाला। इस तरह दो हफ्ते से ज्यादा समय तक चले इस अभियान का अंत हुआ। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और V For Vinnovative को जरूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट जरूर करें।